आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्मार्ट वाक्स में आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे आप टूबे स्विच का यूज किस तरह कर सकते हैं mostly क्या है यह स्टेयर लाइट वगेरा में हम यूज कर सकते हैं करते हैं जमेरी स्टेय वगेरा यह आपि ऑघर हमारी बवल बड़ाए तोcules को अज्म कर सकते हैं तो देखने एंगे वड़ के म。 तो दोस्तो सबसे पहले जो है में सुविच का कनेक्शन कर लेते हैं तो इसका कनेक्शन करने के लिए जो हमने के ग्रीन कर रहे का वायर लिया हुआ है जैसे कि आप देखेंगे मेरे पास एक बाहर है जो में सप्लाई के न्यूटल में जाएगा दूसरा मैंने के रैड कलर का यहार भी लिया हुआ है जो हमारा में सप्लाई में जो फार रहे गा उसमें जायगा तो सबसे पहले जो हम इना content कर लेते हैं तो दोस्तों पहले में रैड वाले वायर का लिया παिली स्विच के साथ कर लेता हूं इस तरह से इसी के साथ हम एक दूसरा और रेट कलर का बायर ले लेते हैं जो हमारा दूसरे स्वीच के साथ कनेक्ट हो जाएगा यहां से हम इसको इस तरह से कर लेते हैं तो इसका जो हमारा यह रहेगा दूसरा सिरा जो रहेगा बायर का यह हम इदर दूसरे सुविच के साथ कर लेंगे और मैं एक और रेट कलर का बायर ले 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 तरहा हूं से इसको भी मैं इस सुविच के साथ कनेक करके तो यह आप देखेंगे कि हमारा दो सुविच का कनेक्शन हो गया है जो हमारा यह लास्ट वाला सुविच है इसके साथ भी हम सेम इसको आप एक अपर कनेक कर देंगे तो यह दोस्तों आप देखेंगे कि हमारा जो है एक वायर का कनेक्शन जो है तीनों स्वीच के साथ में कम्प्लेट हो गया है तो थोड़ा मैं इसको टाइट कर देखता है इसी तरह फिर मैंने कि यह दूसरे ग्रीन कलर का वायर लिया हुआ है शोड़ा इसका भी कनेक्शन हम स्वीच से लेकर लाँच तक कर देंगे तो इदर मैंने इसको यहां पे लगा दिया है इधि मैंने कि दूसरा ग्रीन क्लर का वायर लिया हुआ है इसका मैं एक सीरा जो़े इदर स्वीच के साथ कनेक्ट कर दे रहा है यहूं इदर ग्रीन कलर का वो भी मैं सेम नीचे के पॉइंट के साथ यह तरकनेक कर दूंगा पर यह लास्ट वाला जो स्विच है इसके साथ यह पर कनेक कर देंगे तो दोस्तों जैसे आप देखेंगे हमारा जो थीवे स्विच तूवे स्विच है इसके हमने मीनशपलाई के कनेक्शन कर दिये है यह हमारा पावर कर रहे गए और यह हमारा नीचर कर रहेगा अब जो में विल्ब का करना है, तो यह देखेंगे, हमारे मीडिल वाले पॉइंट है यह हमारे भी फिरी है, तो में एक दूसरा वायल ले रहा हूँ अबी, यह मैंने एक एरलो कलर का वायल ले आ हुआ है, जैसे कि आफ देखेंगे, इसका एक सिरा जो है में इधर, फिक्स के तो इसका हमारा दूसरा सिरा है यह वल्वोल्डर के बढ़ पाटा देता हूं भी दूसरे एक टर्मिनल के साथ यहां पेसको कनेक्ट से अभी कर दे रहा हूं हुए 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 है है इसको ऊचा हुए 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 है च्ट मुぐ Maharा कर में में एक स्विच के शाथ एक वर्य का कंक्शन कर दिया है मैंने एक दूसरा फिर यह वाय लिया हुआ है यह लो कलरगा तो इसको जो है मैं बल बोल्डर के दूसरे टर्मिनल के साथ यहां पर कनेक्ट कर दे रहा हूं भी तो इसको मैं बल बोल्डर कुछ दर से क्लोज भी कर दे रहा हूं तो दोस्तों जैसे अब देखेंगे पहले बल बोल्डर का हमने एक बायर जो है इधर हस्वीश के साथ कनेक्ट कर दिया है और जो दूसरा बायर है है बल बोल्डर का वो मैं इधर दूसरे स्वीश के मिडल पॉइंट से कनेक्ट कर दूंगा फिर मैंने एक दूसरा बायर लिया है दूसरे बल बोल्डर के करने के लिए खिर न दोनों को एक साथ यहां पर दोनों कोottaब कर दे रहा हूं तो इन दोनों को मैं साथ जो decis ने का लेता हूं और यह मैं मिदिल में आपर कनेक्ट कर दे रहा हूं गोग दोस्तों कि आप देखेंगे के मारा जो यह एक वल्ब होलडर है इसका हमारा कनेक्शन जो है यह कम्प्लीट हो गया एक सिरा आमने इसका फर्स स्वीच के साथ कनेक्ट और दिया दूसरा हमने मिडिल वाल में कनेक्ट कर दिया है और जो दूसरा सिरा है जो हम रहा है दूसरा वल वोल्डर है इसके हम एक टर्मिनल के साथ यहां पर भी कनेक्ट कर देंगे तो यह आप देखेंगे कि मैंने परस्ट टर्मिनल के साथ वल वोल्डर के एक वायर यह मिदल वाले स्विच के साथ कनेक्ट कर दिया है अब मुझे एक दूसरा वायल लेना है, तो मैंने एक दूसरा वायल लेया हुआ है, तो इसका भी connection जो है, यह जो वल वोल्डर का दूसरा टर्मिनल है, एक सिरा जो है, हम इसको यहां पर connect कर दे रहे हैं, इसको मैं tight कर दे रहा हूं, जो बायरेस को भी हम इसके cover के inside से दर भा कर देंगे, तो दोस्तों आप देखेंगे कि वल वोल्डर का हमारा एक वायर का connection मिडल वाले सुच के साथ हो गया है, और जो हमने दूसरा वायर connect के आए, इसका हम जो एक connection लाश्ट वाले सुच के मिडल पाइंट से यहां पर कर देंगे, इस तरह से, तो आप दोस्तों जै अब दैखेंगे चे-ाप बॉल्डर का रेडी हो गया हूं जो ओमारे की सविच के नीचे फाल़ा पॉयंट है कि साथ नहीं घ्रका कनक्षण आ रहा है और जो पर वाला यह में सप्लाई को भROप तो जैसे आप देखेंगे मारा यह connection अभी complete हो गया है अभी हम इसको check भी कर लेते हैं तो check करने के लिए मैं थोड़ा wire को इनको fold कर देता हूँ इस तरह से इस तरह से मैं दूसरे को भी थोड़ा fold कर ले रहा हूँ और मैं इन दोनों के साथ में बल्ब एके connect कर दे रहा हूँ इस तरह से और जो यह switch है इनको मैं सीधा कर लेता हूँ एक बार इस तरह से तो यह दोस्तों आप देखेंगे हमारा तीनो स्विच का connection इस तरह complete है अभी जो हमारे दो बार है इसको में में सप्लाई में connect करते हैं तो यह देखिए मेरे पाग बोल्ड है तो मैं इसको connect कर दे रहा हूँ भी कि देखिए दोस्तों अभी हम इसको ओन करते हैं थोड़ा connection लोजे मैं इसको यहां पर हास से पकड़ लेता हूँ इदेखिए मने फर्स स्विच ओन किया है तो हमारा इदर इस फर्स बलब जल गया अब जैसे हम दूसरा स्विच ओन करेंगे तो हमारा फर्स बल बंद हो जा क्या है तो हमारी यह लाइट जल गई है अब हम मिडिल वाले स्विच को ओफ करेंगे तो हमारी फर्स लाइट भी बंद हो गई है अगर हम इसको ओफ करेंगे तो यह लाइट भी हमारी इस तरह से बंद हो गई है तो दोस्तों इस तरह से आप घर पे जो इस्टेर लाइट क कर सकते हैं यह का फी यूजपूल होने वाला है तो इसमें आपको बाहर से किसी इलेक्टिशन को बुलाने की ज़रूत भी नहीं पड़ेगी तो आज का वीडियो जो है हम इंपर कंप्रीट करेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू फोर वाचिंग